नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Kundan और स्वागत करता हूं आपका हमारे इस YouTube channel updates with Kundan में। दोस्तों, IBPS RRB PO का एग्ज़ाम ओवर हो चुका है। टोटल आठ शिफ्ट में इसका एग्ज़ाम हुआ है, एक अगस्त और सात अगस्त के दिन चार चार शिफ्ट में दोनों एग्ज़ाम हुए हैं। तो फ्रेंड्स, इसका एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना हो सकता है उसके लिए आज मैं इस वीडियो में पूरा स्टेट वाइज डिस्कशन करूंगा। हर एक स्टेट का अलग अलग डिस्कशन होगा। फ्रेंड्स, ये वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, इसलिए पेशेंस बनाए रखें और लास्ट तक वीडियो देखें। अपने स्टेट का आपको ज़रूर मिलेगा इसमें कट ऑफ। और फ्रेंड्स, ये मेरा अपना पर्सनल ओपिनियन रहेगा ये कट ऑफ का। तो फ्रेंड्स, अगर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाए तो उसे इग्नोर करिएगा, क्योंकि हो सकता है मेरा मेरे अनुसार ये कट ऑफ हो है, लेकिन आपके अनुसार कुछ और अलग होगा, तो उसके लिए गुस्सा ना करें और कमेंट बॉक्स में उल्टा पुल्टा ना लिखें। तो फ्रेंड्स, अगर आपको कुछ और लगता है कट ऑफ एक्सपेक्टेड, तो आप अपना एक्सपेक्टेड कट ऑफ बता सकते हैं कमेंट में, जो भी आपको लगता है, और मैं अपना आपको रिव्यू देता हूँ मेरे अनुसार क्या जाता है जाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और चैनल चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो को जरूर लाइक कर देना फ्रेंड्स अगर अच्छा लगे तो, और दोस्तों के साथ इसको जरूर शेयर कर देना फ्रेंड्स। काफ़ी मेहनत लगा है इसको रिसर्च करके बनाया मैंने। तो फ्रेंड्स, इसमें 2019, 2020 और 2021 तीनों की वैकेंसी इंक्लूड करके मैं इस कट ऑफ को बताने वाला हूँ। तीनों की वैकेंसी इसमें बताऊँगा कितना कितना है और कट ऑफ कितना गया था Previous Year और इस बार कितना जाने वाला है। पहले मैं बता दूं कि इस बार आठ शिफ्ट में एग्जाम हुआ था, जिसमें कि चार शिफ्ट मॉडरेट था और चार शिफ्ट मॉडरेट टू टफ था। तो नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा जो है सबसे ज़्यादा जो मॉडरेट शिफ्ट मॉडरेट टू टफ वाला है उसमें मिलेगा। तो फ्रेंड्स, कौन कौन सा शिफ्ट आपका मॉडरेट टू टफ है वो मैं बता देता हूँ। एक अगस्त को फर्स्ट शिफ्ट और सात अगस्त को सात अगस्त को आपका फोर सेकेंड, थर्ड और फोर्थ शिफ्ट, ये तीनों shift friends, sorry first second और थर्ड शिफ्ट, फर्स्ट सेकेंड और थर्ड शिफ्ट, ये टोटल चार शिफ्ट में पेपर आपका इजी टू मॉडरेट आया था, जिसमें कि लोगों ने अच्छा अटेम्प्ट किया है, सिक्सटी प्लस भी किया है, सिक्सटी फाइव प्लस भी किया है इन चारों शिफ्ट में। लेकिन अगर बात करें इनके अलावा एक अगस्त का जो आपका शिफ्ट है सेकेंड, थर्ड और फोर्थ, और सेवेंथ अगस्त का आपका जो शिफ्ट है फोर्थ शिफ्ट, वो काफ़ी टफ आया था, मतलब इन इनके कंपेरिजन में टफ आया था। तो इनको कह सकते हैं फ्रेंड्स कि ये जो है इन शिफ्ट में आपको नॉर्मलाइजेशन अच्छा खासा देखने को मिलेगा। अच्छा खासा मीन्स आप फोर टू फाइव मार्क्स या इससे भी ज़्यादा आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि आपके ज़्यादा मार्क्स होंगे। तो फ्रेंड्स, जितना भी मैं कट ऑफ बताऊंगा, अगर आप इन शिफ्ट से बिलोंग करते हैं, इन शिफ्ट में आपका एग्जाम हुआ है, तो आप उसमें एक दो मार्क्स ऐड जरूर कर लेना, जितना भी मैं कट ऑफ बताऊंगा। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को शुरू करते हैं देर ना करते हुए। और ये नॉर्मलाइजेशन वीडियो जो है पिछले कुछ वैकेंसी पिछले साल के वैकेंसी के आधारित पे होगा और इस साल के जितनी वैकेंसी आए उसके बेस पे होगा और इस साल का जो आपका पेपर जो है टफ कितना आया उसके बेस पे होगा। तो फ्रेंड्स चलिए सबसे पहले मैं इसमें फर्स्ट अपना जो है स्टेट ले लेता हूँ बिहार। सबसे पहले मैं बिहार का बताता हूँ आपको। तो बिहार में 2019 में टोटल वैकेंसी थी आपकी 218 और कट ऑफ गई थी 58। 2020 की बात करें तो 2020 में आपका टोटल वैकेंसी थी 241 और कट ऑफ की बात करें तो 48 थी। 2021 में फ्रेंड्स टोटल वैकेंसी यहाँ पर 98 रह गई है। काफ़ी धोखा हुआ है बिहार वालों के साथ क्योंकि यहाँ पे वैकेंसी कम कर दी गई है। पहले और भी ज़्यादा डेढ़ सौ वैकेंसी थी तो यहाँ पर कम कर दी गई। यहाँ पर कट ऑफ जो है आपका 53 प्लस माइनस थ्री जनरल वालों का जा सकता है फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट चलते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर प्लस माइनस थ्री मैंने रखा है, यानी कि फिफ्टी टू फिफ्टी सिक्स के रेंज में ही रहेगा। अगर आप इस रेंज में आ रहे हैं, आपका अटेम्प्ट इतना है हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ, तो आप जरूर सेलेक्ट होंगे जनरल से। अगर आप ओबीसी हैं फ्रेंड्स तो एक नंबर इसमें जरूर कर, कर लेना। ई डब्ल्यू एस है तो एक नंबर कम कर लेना, या फिर इक्वल ही रहता है ई डब्ल्यू और जनरल का। और एस सी एस टी है तो दो दो तीन तीन नंबर आप जरूर कम कर लेना। नेक्स्ट चलते हैं आपका नेक्स्ट स्टेट आपका मैं झारखंड का डिस्कस करता हूँ। झारखंड में last year cut off, last year जो वैकेंसी थी 2019 में वो आपका 59.50 था। 2020 में जो था आपका 2020, 2020 में जो आपका वैकेंसी थी 50 था और कट ऑफ जो है आपका 54.25 गया था। 2021 में आपका वैकेंसी जो है यहाँ पे 73 है और कट ऑफ जो है 51 प्लस माइनस थ्री जाने के चांसेस हैं। नेक्स्ट स्टेट चलते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे देखते हैं नेक्स्ट स्टेट मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश 2019 में वैकेंसी आपकी 230 थी एंड कट ऑफ 54.75 गया था। 2020 में आपका वैकेंसी 230 अगेन था एंड कट ऑफ आपका 44.25 गया था, क्योंकि पेपर का लेवल बढ़ चुका था 2020 में और इससे भी ज़्यादा टफ आपका 2021 में आया है। और वैकेंसी जो है आपका मध्य प्रदेश में इस बार 191 है, इंक्रीज होकर 191 है, पहले और भी कम था इसमें, तो 46 प्लस माइनस थ्री कट ऑफ जाने का चांस है यहाँ पे मध्य प्रदेश में, अगर आप जनरल से हैं तो। नेक्स्ट आपका चलते हैं आंध्र प्रदेश की तरफ।
तो आंध्र प्रदेश में 2019 में आपका कट ऑफ टोटल एक दो हज़ार उन्नीस में वैकेंसी 160 थी, कट ऑफ 58.50 था एंड 2020 में वैकेंसी आपकी 162 थी एंड कट ऑफ आपका 52.75 था। 2021 में कट वैकेंसी आपका 1985 थी एंड कट ऑफ आपका 47 प्लस माइनस थ्री था। तो चलते हैं नेक्स्ट स्टेट देखते हैं। नेक्स्ट स्टेट मैंने असम लिया है। तो असम में 2019 में वैकेंसी आपका 100 थी एंड कट ऑफ 41.50 गई थी। 2020 में बात करें तो 2020 में आपका 120 आपका वैकेंसी था एंड 41 गया था कट ऑफ। 2021 में 150 हो गया, इंक्रीज हो गया वैकेंसी फ्रेंड्स। यहाँ पर कट ऑफ सबसे कम जाने वाली है, 38 प्लस माइनस थ्री आपका कट ऑफ होगा जनरल वालों के लिए। एससी का यहाँ पर अगर बात करें तो 30 प्लस माइनस थ्री भी लाएंगे तो हो जाएगा, ओबीसी का 36 प्लस माइनस थ्री भी लाएंगे तो हो जाएगा। नेक्स्ट आपका बात करें असम के बाद छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ की बात करें फ्रेंड्स तो 2019 में वैकेंसी यहाँ पे 25 थी मात्र एंड कट ऑफ 55.50 गया था। 2020 में बात करें तो 100 वैकेंसी थी एंड कट ऑफ 43.50 गया था एंड 2021 में यहाँ कम वैकेंसी हो गई है और 65 है। कट ऑफ यहाँ पर 47.5 प्लस माइनस थ्री जाने का चांस है, 47.5 प्लस माइनस थ्री आपका जनरल वालों के लिए। छत्तीसगढ़ के बाद हरियाणा की बात करें फ्रेंड्स, हरियाणा का इस बार जो 2019 का वैकेंसी है, वैकेंसी थी 2019 में 68 थी एंड कट ऑफ 64.50 काफ़ी ऊपर गया था। 2020 में वैकेंसी 52 थी एंड कट ऑफ 60.50 गया था। 2021 में बात करें तो 135 वैकेंसी है इस बार एंड कट ऑफ जरूर इसमें नीचे गिरेगी हरियाणा की, 51.5 प्लस माइनस थ्री अगर आपका है तो आप जनरल से क्वालिफाई कर जाओगे। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आपका 53 52 के आसपास ही जाएगा। नेक्स्ट आपका बात करें हिमाचल प्रदेश की। हिमाचल प्रदेश में 2019 में कट ऑफ वैकेंसी थी 41 एंड कट ऑफ गई थी 59.75। 2020 में वैकेंसी थी 39 एंड कट ऑफ गई थी 56.50। 2021 में कट ऑफ वैकेंसी है 70 एंड कट ऑफ जाने का चांस है यहाँ पे 52 प्लस माइनस थ्री। नेक्स्ट बात करें आपका जे एंड के 2019 में जम्मू कश्मीर में 2019 में 86 वैकेंसी थी एंड 55.25 कट ऑफ थी। 2020 में आप बात करें तो 59 वैकेंसी थी एंड 52 कट ऑफ गई थी। 2021 में टोटल 83 वैकेंसी इंक्रीज हुआ है। यहाँ का cut off 50 plus minus three जा सकता है। नेक्स्ट आपका बात करते हैं केरला की। केरला में फ्रेंड्स 2019 में 76 वैकेंसी था और कट ऑफ 61 गया था। 2020 में यहाँ पर कोई भी वैकेंसी नहीं थी, इसलिए कट ऑफ भी नहीं है। 2021 में 225 वैकेंसी है, काफ़ी अच्छा वैकेंसी है यहाँ पे। यहाँ पे कट ऑफ जो है आपका, सॉरी सॉरी यहाँ पर 2021 में आपका केरला में 74 वैकेंसी है and cut off 58 plus minus three है। केरला के बाद कर्नाटका की बात करें तो कर्नाटका में 2019 में आपका टोटल वैकेंसी 337 थी एंड 46.25 आपका कट ऑफ गया था। 2020 में यहाँ पर कोई भी वैकेंसी नहीं था, इसलिए कोई भी कट ऑफ नहीं। यहाँ पर 2021 में 225 वैकेंसी है एंड 47 प्लस माइनस थ्री इसकी कट ऑफ जाने की चांसेस हैं। नेक्स्ट आपका महाराष्ट्र की बात करते हैं। महाराष्ट्र में फ्रेंड्स 2019 में 130 वैकेंसी थी, 56 कट ऑफ गया था इसका। 2020 में 271 वैकेंसी थी एंड कट ऑफ 47.25 गया था। 2021 में बात करें तो 2021 में महाराष्ट्र में 172 प्लस एनआर है। एक बैंक ने इसमें अभी रिपोर्ट नहीं किया है, इसलिए अभी मैंने उसको एनआर में रखा है। यहाँ 50 प्लस माइनस थ्री में सेफ हैं आप, इससे भी कम कट ऑफ जा सकता है क्योंकि अगर बैंक जो है रिपोर्ट नहीं करेगी वैकेंसी, बैंक अगर रिपोर्ट कर देगी वैकेंसी तो कट ऑफ आपका और भी नीचे जाने का चांसेस है। नेक्स्ट आपका फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश की बात करें, जो काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी है यहाँ पे उत्तर प्रदेश में, तो उत्तर प्रदेश का देख लेते हैं। 2019 में 345 वैकेंसी था यहाँ एंड कट ऑफ 58.75 गया था।
2020 में आपकी वैकेंसी यहाँ पे 1718 थी पहले फ्रेंड्स, लेकिन इसको कम कर दिया गया था 500 से। 500 बैंक ऑफ बड़ौदा ने निकाल लिया था अपना वैकेंसी और 1200 के करीब करीब वैकेंसी बची थी यहाँ, और कट ऑफ जो है आपका 47 गया था। 2021 में बात करें तो आपका 1984 वैकेंसी है टोटल, एंड कट ऑफ यहाँ पर जो जाने वाली है आपका यूपी में 43 प्लस माइनस थ्री जनरल वालों के लिए जाने वाली है। नेक्स्ट मैं अगर बात करूँ इसमें कि ई डब्ल्यू एस का कितना जा सकता है, तो यहाँ पर ई डब्ल्यू एस के लिए 42 प्लस माइनस थ्री, ओ बी सी के लिए यूपी में 41 प्लस माइनस थ्री, एस सी के लिए 37 प्लस माइनस थ्री एंड एस टी के लिए 34 प्लस माइनस थ्री जाने का चांस है। नेक्स्ट आपका बात करें फ्रेंड्स डब्ल्यू बी का, वेस्ट बंगाल, तो 2019 में यहाँ पे वैकेंसी आपका 250 था एंड कट ऑफ 55.25 था। 2020 में बात करें तो 214 वैकेंसी थी एंड कट ऑफ 52 थी। 2021 में बात करें तो कट यहाँ पर वैकेंसी आपका 209 है एंड कट ऑफ आपका 49 प्लस माइनस थ्री जाने का चांसेस है, क्योंकि पेपर का लेवल फ्रेंड्स यहाँ पे इंक्रीज हुआ है, इसलिए कट ऑफ गिर सकता है। नेक्स्ट आपका बात करें उत्तराखंड का, यहाँ पर 2019 में टोटल 6 वैकेंसी थी एंड कट ऑफ 65 गया था, काफ़ी कम वैकेंसी थी यहाँ पे। 2020 में मात्र 5 वैकेंसी था, कट ऑफ 61 गया था। 2021 में यहाँ पर इंक्रीज होकर वैकेंसी 31 हो गया और कट ऑफ 55 प्लस माइनस थ्री आपका जा सकता है। नेक्स्ट आपका बात करते हैं तेलंगाना की, तो तेलंगाना में 2019 में आपका वैकेंसी जो था 120 था एंड कट ऑफ 54 था। 2020 में अगर बात करें तो टोटल वैकें-, टोटल वैकेंसी आपका 120 था एंड कट ऑफ 48.25 था। 2021 में बात करें फ्रेंड्स तो 2021 में टोटल वैकेंसी 93 रह गई है एंड 47.47 प्लस माइनस थ्री अगर आप लाते हैं यहाँ से तो आप सेफ हैं। तेलंगाना की बात आपका बात करें तमिलनाडु की, 2019 में तमिलनाडु में 95 वैकेंसी थी एंड 55.25 कट ऑफ गया था। 2020 में 74 वैकेंसी थी एंड 54 कट ऑफ गया था। 2021 में 156 वैकेंसी थी फ्रेंड्स, 156 वैकेंसी है 2021 में एंड कट ऑफ जो है आपका अगेन यहाँ भी 47 प्लस माइनस 3 जा सकता है। नेक्स्ट राजस्थान की बात करते हैं। राजस्थान में 2019 में 289 वैकेंसी थी एंड 58.50 कट ऑफ जा सक गई थी। 2020 में 260 वैकेंसी थी पहले, लेकिन उसको कम करके फ्रेंड्स बैंक ऑफ बड़ौदा ने निकाल लिया था यहाँ से वैकेंसी, और वैकेंसी यहाँ पे कम हो गया था, इस कारण से कट ऑफ 66 चला गया था। 2021 में फ्रेंड्स राजस्थान में 176 वैकेंसी है और कट ऑफ आपका जो जा सकता है राजस्थान में आपका 56 प्लस माइनस 3 जा सकता है। राजस्थान के बाद उड़ीसा की बात करें तो फ्रेंड्स उड़ीसा में 2019 में 239 वैकेंसी थी एंड कट ऑफ यहाँ पे 55.75 गया था। 2020 में आपका टोटल वैकेंसी 25 रह गया था, क्योंकि सारे वैकेंसी यहाँ से बैंक ऑफ बड़ौदा ने निकाल लिया था, जिसके कारण से कट ऑफ 62.75 गया था। 2021 में बात करें तो 2021 में अभी तक 129, 125 वैकेंसी है और एक बैंक ने अभी रिपोर्ट नहीं किया, एनआर है उसमें, तो अगर वो बढ़ जाता है तो कट ऑफ और कम जाएगा। अभी फ़िलहाल इतने में 54 प्लस माइनस 3 जाने का चांसेस है। तो फ्रेंड्स ऑलमोस्ट मैंने सारे स्टेट कवर कर लिए हैं, सिर्फ नॉर्थ इंडिया के स्टेट्स मैंने कवर नहीं किए हैं कुछ, जैसे त्रिपुरा हो गया, नागालैंड हो गया, मिजोरम हो गया, मेघालय, ये सब स्टेट्स मैंने कवर नहीं किए। ये सब स्टेट्स में फ्रेंड्स हमेशा कम ही होता है, वैकेंसी भी कम होती है और कट ऑफ भी कम ही जाती है। तो फ्रेंड्स इस बार फिफ्टी के नीचे ही रहेगा इन स्टेट्स में कट ऑफ। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को जरूर लाइक कर देना और चैनल को चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर कर देना फ्रेंड्स। काफ़ी मेहनत लगा है इसको बनाने में, हर एक स्टेट्स को देखने में कितना कितना जा सकता है। और अगर आप चैनल, मैंने बताया जैसा कि आप उन शिफ्ट्सों में टफ शिफ्ट में हो तो आप एक दो नंबर ऐड जरूर कर लेना, क्योंकि टफ शिफ्ट में फ्रेंड्स नॉर्मलाइजेशन जरूर देखने को मिलता है। नॉर्मलाइजेशन हर बार होता है, इस बार भी नॉर्मलाइजेशन अच्छा खासा देखने को मिलेगा जिनका भी टफेस्ट शिफ्ट में एग्जाम होगा। और अगर आपको लगता है कि ये कट ऑफ नहीं होगा, कुछ और अलग होना चाहिए होगा, तो आप प्लीज़ फ्रेंड्स कमेंट में ज़रूर बताना कि आपके अनुसार कितना कट ऑफ जा सकता है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स, और तब तक के लिए ऑल द बेस्ट। आप अच्छे से पढ़ाई करो और एग्जाम क्रैक करो। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।